बीजापुर जिले में आज आईडी विस्फोट में सीएसएफ का एक जवान गंभीर रूप से घायल हो गया। जवान का नाम रामनाथ मौर्य है, जो आरक्षक के पद पर पदस्थ है। जवान की स्थिति बेहद गंभीर बनी हुई है। मामला जिले के बांगपाल थाना क्षेत्र का है। बीजापुर एएसपी पंकज शुक्ला ने बताया कि बीजापुर के नेलसनार में सीएफ की आठवीं वाहिनी की कंपनी तैनात है। शनिवार को इस कंपनी के जवान एरिया डोमिनेशन के लिए सर्चिंग पर रवाना हुए थे। तभी बंगोली घाट के पास माओवादियों ने पहले से आईडी बम लगा रखा था, जिस पर पैर पड़ते ही वो ब्लास्ट हो गया। इस घटना में जवान रामनाथ मौर्य बम की चपेट में आ गया, जिससे उसके दोनों पैर बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं। घायल जवान को तुरंत नेलसनार के अस्पताल पहुंचाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद जवान को दंतेवाड़ा जिला अस्पताल लाया गया। एक जवान की गंभीर स्थिति को देखते हुए उसे बेहतर इलाज के लिए रायपुर लाया गया है।